दोस्तों, अगर आप H D F C bank का credit card काफी टाइम से लेना चाहते हैं या फिर H D F C bank का credit card आपके पास है बट उससे बेटर वेरिएंट, मतलब बेटर जो credit card है H D F C bank का वो लेना चाहते हैं और रेगुलर प्रोसेस से आपको वो कार्ड नहीं मिल पा रहा है because आप एलिजिबल नहीं है, शायद इनकम आपकी कम है, जो इतनी रिक्वायरमेंट है इनकम की उन credit card के लिए वो नहीं है, या फिर आपका सिबिल स्कोर बहुत कम है या सिबिल स्कोर है ही नहीं, उस केस में आप credit card नहीं ले पाते। तो ऐसे में एक नया ऑप्शन H D F C bank ने अभी काफी महीने से चला रखा है और उस ऑप्शन का फायदा लेके आप H D F C bank के जो popular credit card है उनको पा सकते हैं और वो है F D backed credit card. मतलब आप H D F C bank में F D खुलवा के और उसकी बेसिस पे जो credit cards हैं उनको ले सकते हैं। दोस्तों, उसमें आपको यह करना होता है कि एक मिनिमम अमाउंट दिया हुआ है हर credit card के लिए, उतने अमाउंट की F D जो है आपको H D F C bank की किसी भी ब्रांच में खुलवानी होती है और उस F D की बेसिस पे आपको credit card मिल जाता है। एक बात याद रखिए दोस्तों, इसमें आपको जो credit card मिलता है वो एक सिक्योर्ड credit card होता है। मतलब credit card को जब आप यूज करते हैं तो उसकी जो क्रेडिट लिमिट यूज करते हैं वो आपकी डायरेक्टली लिंक्ड होती है आपके F D के बैलेंस से। मतलब इन केस कभी आपने डिफॉल्ट किया और credit card का बिल नहीं चुका है तो बैंक के पास राइट होता है कि आपकी जो F D है उसको तोड़ के उस बैलेंस को वो ले लें और आपका जो credit card का ड्यू है उसको रिकवर करें। क्योंकि ये credit card F D से बैक्ड रहते हैं, F D से सपोर्टेड रहते हैं, तो बैंक को आपके इनकम लेवल की, आपके क्रेडिट स्कोर की चिंता करने की जरूरत नहीं रहती है। और इसी रीजन से आपका क्रेडिट स्कोर अगर बहुत खराब भी है या बिल्कुल नहीं है, आपकी इनकम भी इतनी अच्छी नहीं है, तब भी आपको H D F C bank के ये credit card जो है वो मिल जाएंगे। F D backed credit card पाने के लिए आपको नियरेस्ट H D F C bank की ब्रांच में जाना होगा और वहां पर फिजिकल फॉर्म फिल करना होता है और उसकी बेसिस पे आपको जो है F D backed credit card मिलते हैं। अब कितने रुपए की F D खुलवानी इसके लिए मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप H D F C bank का बहुत ही entry level level credit card, मतलब H D F C I O C L credit card या फ्रीडम credit card वो अगर लेना चाहते हैं तो आपको पंद्रह हजार रुपए से लेकर चौंतीस हजार रुपए तक की जो F D है वो आपको ओपन करवानी होती है। अगर आप H D F C bank का money back plus credit card लेना चाहते हैं तो आपको पैंतीस हजार रुपए से लेके एक लाख चौदह हजार रुपए तक की F D जो है वो ओपन करवानी होती है। अगर आप H D F C bank का मिलेनिया credit card लेना चाहते हैं तो आपको एक लाख पंद्रह हजार रुपए से लेके तीन लाख पैंतीस हजार रुपए तक के अमाउंट की F D जो है वो ओपन करवानी होती है। और अगर आप तीन लाख पैंतीस हजार रुपए से ज्यादा की F D करवाते हैं तो आपको H D F C bank का रिगालिया गोल्ड credit card जो है वो भी F D बेसिस पे मिल जाता है, इवन if अगर आप एलिजिबल नहीं है रिगालिया गोल्ड credit card के लिए। इसी तरह से H D F C bank की जो बिजनेस credit card की जो एक नई सीरीज पिछले एक साल में लॉन्च की गई है जो काफी पॉपुलर है, वो credit card भी आप F D बेसिस पे पा सकते हैं। अगर आपको H D F C bank का business first credit card apply करना है तो आपको बीस हजार रुपए से लेकर चौवन हजार रुपए तक की F D जो है वो करवानी होती है।
बिजनेस ग्रो credit card लेना चाहते हैं तो पचपन हजार रुपए से लेकर तीन लाख चौंतीस हजार रुपए की एफडी जो है वो आपको ओपन करवानी होगी। बिजनेस पावर credit card को अप्लाई करना चाहते हैं तो तीन लाख पैंतीस हजार रुपए से लेकर पांच लाख पचास हजार रुपए तक की एफडी जो है वो आपको ओपन करवानी होगी। और अगर बिजनेस ब्लैक credit card जो काफी अट्रैक्टिव और बेनिफिशियल credit card है स्पेशली बिजनेस यूजर के लिए, तब आपको पांच लाख पचास हजार रुपए से ज्यादा की एफडी जो है वो ओपन करवानी होगी और उसकी बेसिस पे आपको ये कार्ड तुरंत ही मिल जाएगा, इवन अगर आप उसके लिए एलिजिबल नहीं है तब भी। बट दोस्तों एक बात याद रखिए कि इन जो credit card है इसमें जो आपको क्रेडिट लिमिट मिलेगी वो आपको मैक्सिमम उतनी ही मिलेगी जितनी की एफडी है। मतलब अगर आपने एक लाख रुपए की एफडी कराई तो एक लाख रुपए से ज्यादा की क्रेडिट लिमिट आपको नहीं मिल सकती है। हो सकता है कि बैंक आपको अस्सी हजार रुपए की ही क्रेडिट लिमिट इसमें दे। दूसरी बात याद रखिए दोस्तों कि आप जितने टाइम के लिए एफडी कराएंगे आपका कार्ड उतने टाइम के लिए एक्टिवेट रहेगा। अगर आपने एफडी ब्रेक करा दी या एफडी मैच्योर होगी उसके बाद आपने इसको विड्रॉ करा लिया तब आपका credit card जो है वो भी बंद हो जाएगा। बाद में अगर आपने एफडी को अगर कम भी कराया है तो आपकी credit card की जो लिमिट है वो भी उसके अकॉर्डिंगली कम हो जाएगी। तो सीधे सीधे credit card और उसकी लिमिट दोनों ही आपके एफडी के बैलेंस से लिंक्ड है। अब सवाल यह आता है कि दोस्तों क्या एफडी बेसिस पे credit card खुलवाना चाहिए या नहीं खुलवाना चाहिए। दोस्तों इसका एक सबसे पहला आंसर तो ये है कि अगर आपको डायरेक्टली credit card मिल रहा है बिना किसी एफडी को खुलवाए तो वही credit card लीजिए, एफडी बैक credit card के पीछे मत भागिए। अपनी एलिजिबिलिटी के बेसिस पे एचडीएफसी बैंक का जो भी credit card आपको मिल रहा है वो लीजिए, रेगुलरली यूज कीजिए और बैंक को रिक्वेस्ट करके आगे जाके आप उसको अपग्रेड करवा सकते हैं। क्रेडिट लिमिट को भी आप उसी तरह से रिक्वेस्ट करके बढ़वा सकते हैं अगर आपकी इनकम धीरे धीरे बढ़ती है और अगर आपका रेगुलर यूसेज भी और टाइमली आप पेमेंट कर रहे हैं तो उससे भी आपकी क्रेडिट लिमिट जो है ओवर the period बढ़ सकती है। इसके बावजूद भी अगर आप credit card लेना चाहते हो तो एक बात याद रखिए दोस्तों कि एक बार आप एफडी बैक credit card लेते हैं पूरी तरह से आपकी एफडी जो है वो लॉक हो जाएगी, उतना पैसा आपका एंड रहेगा। तो याद रखिए कि एफडी पर जितना इंटरेस्ट मिल रहा है वो इंटरेस्ट आपके लिए सफिशिएंट है या नहीं है। अगर आपके पास दूसरे बेटर ऑप्शन है बेटर इंटरेस्ट या रिटर्न पाने के तो शायद ये ऑप्शन आपके लिए इतना अच्छा नहीं है। तो वो भी एक तरह की एडिशनल कॉस्ट हो जाती है क्योंकि आप एफडी का जो इंटरेस्ट है उतना ही पाते हैं जिस पर टैक्स भी एप्लीकेबल होता है। तो टैक्स को भी आप कंप्यूट करके नेट रिटर्न जो है वो देख सकते हैं कि आपको कितना मिल रहा है एफडी पर और उतना अमाउंट आप लॉक्ड रख रहे हैं सिर्फ एक credit card के लिए, तो वो भी आपके लिए सोचने वाली बात है। तीसरी बात दोस्तों, एचडीएफसी बैंक या कोई बैंक तो ये बात नहीं बताता है, बट प्रैक्टिकल यूजर के एक्सपीरियंस के बेसिस पे ये पता चला कि एक बार जब आप एफडी बैक credit card खुलवाते हैं तब आप रेगुलर credit card मिलना काफी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि बैंक नहीं चाहता है कि आप अपनी एफडी को क्लोज कराएं या फिर उसको कम कराएं और फिर एक अनसिक्योर्ड credit card ले, तो इस वजह से भी आपके आगे की एलिजिबिलिटी भी अफेक्ट हो सकती है। तो दोस्तों ब्रॉडली देखा जाए तो मैं एफडी बैक credit card को रेकमेंड नहीं करता हूं। बहुत जरूरी है, आपको लेना ही है तब आप ये ऑप्शन के तहत credit card को ले सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा तो उसको लाइक कीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye.